असलाम अलेकूम आज हम अंडा पराथा बना रहे हैं जो के बहुत ही मज़ेदार, क्रिस्पी और फ्लेकी है सबसे पहले आटे को हमने पानी के साथ सक्त गूंड लिया है अंडा पराथा बनाने के लिए हमें इन चीजों की जरूरत है अंडे चार अदर प्यास एक अदर अगर आप अरा प्यास डाले तो चार अदर हरी मिर्चें तीन अदर पुदीने के चंद पते हरा धनिया चार टेबल स्पून के बराबर कटा हुआ नमक एक टी स्पून या टू टेस्ट लाल मिरच पौडर एक टी स्पून या 1-2 TSP कर ले, हल्दी 1-2 TSP, कॉल्स्टार्ट 2-3 TSP सब से पहले हम अंडे लेंगे 4 मदल, अखल के लिए हरी प्यास दालेंगे इस चार अखल, हमारे पास अखल अखले में थोड़ी सी दूसरी प्यास भी बीज में लोगी, आप चाहे हों, डुसरी प्यास दाले लेज Arnold ब्हान हरा धनिया और मिल्ट के चंद पते नमक एक टी स्पून लाल मिरच एक टी स्पून हल्दी आधा टी स्पून नमक मिरच आप अपने हिसाब से कम ज्यादा भी कर सकते हैं आप मेत लिए खना हुआ हुआ हैते हैं JOHN को हमने अची करें लेक हुआ हैं mitig अची करेंना। अधर्यों अधर्णों पराथे और हम के साथ बनाएं un especie फुन निया कि मेशा भीड़ी और रृष बंता है सबसे पहले हमने पेड़ा बना लेना है आम रोटी से थोड़ा सा छोटा पेड़ा बनाना है अब रोटी को हमने बिल्कुल गोल बेल लिया है अब हम इस पे मख़न लगाएंगे और इस पे हमने सुका आटा लगाना है थोड़ा थोड़ा हलके हाथों से इस पे थोड़ा थोड़ा चिरख दे इससे हीचे पराठा जो है बहुत ही क्रिस्पी बनेगा फिर हमने साइड से उठा कर रोटी को उपर कर देना है डबल कर देना है, फिर हमने इस पर बटर लगाना है, और दुबारा से उपर सुका अठा लगाना है, फिर इस तरह हमने मोट देना है, पर दूबारा बटर लगाना है, इस तरीके से पेड़ा बनाने से पराथा बहुत करिस्पी बनेगा, फिर अलका सा बटार लगा के पिर हमने आठा लगा देना है फिर इधर से उठा कर हमने उपर लगा देना है इसके बिल्कुल चौरस जो है यह पेडा बना लेना है हमने पराठे का स्ट्वेर शकल का अब हमने इसको बेलना है हाथों से थोड़ा बड़ा कर ले अब हमने इसके बिल्ड़ागा रड़ा मेंगा है यह वो अब हमने ले प्रुटे देना है वो बड़ाएं यह हमने बिल्कुल चौरस रोटी जो है यह बेल ली है बहुत ही मज़ेदार प्राथा बनेगा अब हम तब गरम करते हैं पराथे को हम थोड़ा सा पकाएंगे इसकी उपर अड़ा डाल देंगे अड़े को थोड़ी देर पकने देते हैं अब हमने साइड से उठाकर उपर रखना है और सामने वाली साइड से भी इसको जोड़ेना है अभी हम थोड़ी देर पकने देते हैं फिर हमने दूसरी साइड भी उठाकर जोड़ देनी है हुआ है अब हमने दूसरी साइडें भी उसके उपर जोड़े लिए हैं हलका हलका उपर से दबा देंगे अब हमने बटर लगा देना है इसके उपर बहुत ही क्रिस्पी मज़ेदार प्राटर अभी हम एक साइड से पका लें फिर हम इसकी साइड के इंच कर देंगे अब हमने इसकी साइड जो है यह चेंज कर देनी है और हलका हलका साइड दबा देंगे हलका हलका ताकि सारा जो है यह एक बराबर हो जाए और अच्छी तरह से सारी साइड से पक जाए अब हम पराटे की साइड जो है यह चेंज कर देते हैं अभी से देखिए अवाज आरी कितना क्रिस्पी पराटा है बहुत ही मज़ेदार आपको खाकर लगेगा आपने कुछ बेहतरीन सा स्मेट खा लिया रहे यह देखिए हम आपको इसकी शकल दिखाते हैं बहुत ही मज़ेदार क्रिस्पी पराटा है अभी हम थोड़ी देर दूसरी साइड से भी पकाएंगे यह पेड़ा भी हमने कॉल स्टाज के साथ चकोर बनाया है अब हमने इसको भी बेल लेना है ग्रिए नख रचान आपको लुटमाँ झाल यह झाल यह झाल रोटी हमारी बेली जा चुकी है अब हम पकाते हैं पराथे को डाल कर हमने साइजों पे थोड़ा थोड़ा मख़न डाल देना है ताकि ये तवे के साथ जुड़ेना अब हमने अंडा डाल देना है अंडा डाल कर हम थोड़ा से इसको पकाएंगे फिर हमने एक कोना पकड़कर रख देना है इधर और दूसरा इसके उपर अब हमने तवे को पकड़कर थोड़ा थोड़ा इसको हिलाना है ताकि अंडा जो है ये सारी साइडों पर एक जासा ही लग जाए हलका हलका मूव कर दें फिर हमने ये साइड उपर रख देनी है और फिर दूसरी साइड और अब पर सब्सक्राइड ये जूट जाएं और उपर हमने बटर डाल कर देना है आप भी बटर के साइड बनाएए बहुत भी दार लगते हां प्राशे अब ही हम इसी साइड चेंज कर देते हैं हलका हलका ही दबाना है जादा नहीं ताकि अंडा जो है अची तरह से अंडर से पाप जाए और पराठा क्रिस्पी हो जाए अब हम पराठे की साइड जो है यह चेंज कर देते हैं यह देखिए इसकी शक्तल बहुती क्रिस्पी यह देखिए ले रहे जो है यह अभी से यहां से खुल रही है बहुती क्रिस्पी और मज़ेदार पराठा अब हम दूसरी साइड पका लेते हैं हमारे मज़ेदार अंडा पराठा तयार है बहुती क्रिस्पी और मज़ेदार आप कैचप के साथ खाएए अब हम आपको तोड़ कर दिखाते हैं यह देखिए बहुती फ्लेकी और क्रिस्पी मज़ेदार अंदर से नरम बाहर से क्रिस्पी इस तरह आप एक पराठा के चार टुकड़े कर लें और कैचप के साथ खाएए बच्चे भी बहुत पसंद करेंगे और बड़े भी इन्शाला आपको हमारी रेस्पी बसंद आएगी आप भी बनाएए खुद भी खाएए सब को खिलाएए अला हाफिज नहीं कर गल कोई श कर दोड़ूद दिए ढर कम दो खाएएए आपको आपको खाएएपको